हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताने वाले हैं Arrears की अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में यूज़ कैसे करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. Arrears की अर्थ होता है बकाया, शेष। इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, an action in the small claims court can be used to recover the rent arrears. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है किराए के बकाया की वसूली के लिए छोटे दावों की अदालत में एक कार्रवाई का इस्तेमाल किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। In both instance the member remains liable to the chamber for the arrears. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है दोनों ही मामलों में सदस्य बकाया के लिए चैम्बर के प्रति उत्तरदायी रहता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। She required Herod to collect arrears of tribute. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उसे हेरोदेस से बकाया कर वसूल करने की आवश्यकता थी। और आखिरी एग्जाम्पल है the arrears bills also become law. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है एरियर बिल भी बन गया कानून। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ-साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.